हेलो दोस्तो सावगत है आपका हमारी इस यूटूब चैनल पर आज हम लोग बात करेंगे ताज एक्सप्रेस के बारे में अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक से जरू करना और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द कर ले ऐसे इंट्रेस्टिंग और इंफ्रमेशन वाली वीडियो के लिए तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो दोस्तों ताज एक्सप्रेस की सुरुवात 1964 में दिल्ली से आगरा की बीच में किया गया था यह टूरिस लोग को घुमने के लिए ट्रेंड को चलाया गया था यह दिल्ली से आगरा के बीच के 3 घंटे की सफर को 2 घंटे 30 में में कवर करती है विद स्पीड ऑफ 105 किलोमेटर पर आवर यह ट्रेंड की सुरुवात डेकन कुइन ट्रेंड के साथ किया गया था जो कुने से मुंबाई की बिचुम चलती थी और यह दिल्ली से आगरा की बीच टूरिस्ट को काफी ट हमने जाता था वहाँ के प्लेस को घुमने का जैसे ताज मल औउगे फॉर्ड हो गया यह वह गुमने का काफी ट हमने चला जाता था इस ट्रेंड को हफट में शिप शिय दिन चलाया जाता था यह ट्रेंड 200X शरू में ताजज इक्स्प्रेस को WP7003 स्टीम इंजन स्टीम लोकोमोटीव पुल करता था और इसके कुछ सालों बात अक्टूवर्ड 1982 में इसे WDM2 डीजल लोकोमोटीव पुल करने लगा और 1985 में इस ट्रेन को गॉले जंसंतर कर दिया गया इसके बाद ट्रेन को टोटल जंडिक अवर करने में 5 आवर 20 मिनट का टाम लगने लगा 1986 में रूट इलेक्रिक फाइव होने के बाद ताज एक्सक्रेच में वैप 7 या वैप 5 इलेक्रिक लोकोमोटीव का यूज होने लगा और जुलाई 2006 में इस ट्रेन को जहांसी तक कर दिया गया और जैसे से इस ट्रेन की पॉपलेटरी बढ़ते गई इस ट्रेन में और चिंज होने लगे चार्जनवरी 2016 में इस ट्रेन में बुलू एलेजबी कोचेस का यूज होने लगा और फरवरी 21 फरवरी 2018 से इस ट्रेन का सोस्ट स्टेशन चेंज करके निजामोदीन से नियू देली कर दिया गया बात करें इस ट्रेन की स्टॉपेज की इस ट्रेन में टूटल नौ स्टॉपेज है जो की निजामोदीन फरीदाबाद मतुरा राजा की मंडी आगराग वालिवर होते वे दो बच के दस मिनट पे जहां सी पहुंचती है जो की इसका 403 किलोमेटर का जर्णी है तो यह सावन आवर में इस जर्णी को कॉप्रेट करती है हम बात करें इस ट्रेंड के कुछ कोचिस की तो इसमें एसी चेर का सिटिंग चेर का होती है तो दूस्तों आपको यह छोटा सा वीडियो कैसे लगा है ताज इस पेस के ऊपर आप मुझे कॉमेंट करके जरूर बता है और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें तो थैंक्यू गाइज पर वाचिंग दिस वीडियो तो अ